नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम प्रार्थना के विषय में सीखेंगे और इसी प्रकार से मैं लगातार आपको, अ, दस प्रकार के प्रार्थना के बारे में सिखाऊंगा। तो ये जो भाग है, पहला भाग, ये प्रार्थना का पहला भाग जो है वो है चंगाई के बारे में प्रार्थना। जी हाँ दोस्तों, आज बहुत सारे लोग, अ, प्रार्थना करते हैं, लेकिन कैसे, किसके लिए प्रार्थना करना चाहिए या किस बात के लिए प्रार्थना करना चाहिए मालूम नहीं चलता है। आज बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं इस बात से और उनको ये भी मालूम नहीं चलता है कि वो किस प्रकार से चंगाई के लिए प्रार्थना करें, है ना। तो हम यहाँ पे आज हम चंगाई के लिए प्रार्थना करेंगे और आप सीखेंगे, या फिर आप आंख भी बंद कर सकते हैं, या आप मेरे पीछे पीछे दोहरा सकते हैं, या जब भी आपको प्रार्थना करना हो चंगाई के बारे में, तो ये जो प्रार्थना है आप इसको दोहरा सकते हैं या फिर चालू करके सुन सकते हैं जब भी। तो दोस्तों चलिए हम प्रार्थना करते हैं। अपने आंखों को, अ, बंद करेंगे और अपने हाथों को जोड़ करके परमेश्वर के सम्मुख जाएंगे कि अगर हम किसी के चंगाई के लिए प्रार्थना करते हैं तो किस प्रकार से हमें चंगाई के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। चलिए हम प्रार्थना करते हैं, अपने आंखों को बंद करेंगे और अपने परमेश्वर के सम्मुख जाएंगे। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे सर्वशक्तिमान जीवते सामर्थ्य पिता परमेश्वर, फिर से एक बार हम तेरे चरणों तले आते हैं और हम तुझ पर विश्वास और उस प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह के द्वारा आते हैं पिता, और विश्वास करते हैं कि तूने हमें यह समय दिया, यह मौका दिया, हमें जीवितों के मध्य में स्वस्थ चंगा भला रखा पिता। लेकिन मेरे परमेश्वर, हम यहाँ प्रार्थना करते हैं पिता, जबकि भाई को जो तकलीफ़ है या बहन को जो तकलीफ़ है पिता, हम तेरे हाथों में सौंपते हैं। शरीर का रचने वाला तू है, शारीरिक दुर्बलता को तू जानता है, शरीर के एक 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 अंग को तूने बनाया है, तू बनाने वाला है, रच, र-, रचयिता है, तू सृजनहार है मेरे परमेश्वर। और हम तेरे सम्मुख आते हैं पिता और प्रार्थना करते हैं मेरे परमेश्वर, जो भी शारीरिक दुर्बलता है, जो भी शारीरिक परेशानियां हैं, चाहे वो लकवे की समस्या क्यों ना हो, चाहे वो, अ, किडनी की समस्या क्यों ना हो, चाहे वो, अ, हृदय की समस्या या फिर पेनक्रियास की समस्या या लीवर की समस्या या आँखों की समस्या या कानों की समस्या, हाँ पिता, या चाहे वो हाथ पैर की समस्या क्यों ना हो। आज बहुत सारे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं पिता, हम उनके लिए प्रार्थना करते हैं, उनके चंगाई के लिए प्रार्थना करते हैं मेरे परमेश्वर। अगर वो इस वक्त देख रहे हैं, हाँ पिता, तू दिखा रहा है, बहुत सारे लोग हैं जो आज तेरे नाम को जानना, सीखना और समझना चाहते हैं, तेरे नाम से चंगाई प्राप्त करना चाहते हैं पिता। हाँ मेरे परमेश्वर, सबसे पहले उनके मनों को चंगाई कर, सबसे पहले उनके दिलों को चंगाई कर, वो अपने हर एक पापों से चंगे होने वाले बन सके, वो अपने हर एक गंदे आचरण से चंगे होने वाले बन सके। हाँ मेरे परमेश्वर, प्रार्थना करते हैं पिता, उनके मनों को चंगाई दे मेरे परमेश्वर सबसे पहले। और जो भी शारीरिक दुर्बलता है, चाहे वो किसी प्रकार का लकवाग्रस्त हो, ब्लड कैंसर हो, बीमारी हो, चाहे कोरोना हो, चाहे वो, अ, किसी भी प्रकार का हाथ पैर टूटा हुआ एक्सीडेंट भी क्यों ना हो, चाहे वो ब्रेन ट्यूमर क्यों ना हो, चाहे वो आंखों से धुंधला कम दिखाई देने वाला क्यों ना हो, चाहे वो उसके जीभ में कुछ समस्या हो या पेट में समस्या हो, शरीर की कहीं भी कोई भी अंग में जो भी समस्या है, हम प्रभु यीशु मसीह के नाम से आपसे विनती करते हैं मेरे परमेश्वर कि आप उन्हें चंगाई प्रदान करें और वे आपके नाम को लेकर के अपने पापों से मुक्ति और उद्धार और मोक्ष को प्राप्त करने वाले बन सके पिता। और तेरे प्रिय पुत्र के उस लहू के द्वारा उन्हें शुद्ध और पवित्र कर, उन्हें अपना एक मौका दे मेरे परमेश्वर तेरे राज्य में शामिल होने के लिए। हम प्रार्थना करते हैं पिता, इसी प्रकार से वे अपने जीवन को बदलने वाले बन सके और शारीरिक नहीं बल्कि एक आत्मिक जीवन बनने वाला बन सके। आज और इसी वक्त तेरे प्रिय पुत्र का लहू, तेरे प्रिय पुत्र के उस लहू का जो पावर है, जो सामर्थ है, वो जो शक्ति है, आज और इसी वक्त उनके ऊपर उतरने वाला बन सके। सारे बीमारी, सारे, अ, सांसारिक तकलीफें यीशु के नाम से दूर होने पाए, सारे संस-, अ, शरीर की कमजोरियां यीशु के नाम से दूर होने पाए, सारी आंखों की कमजोरियां, कान की कमजोरियां या मुंह की कमजोरियां या हाथ पैर की कमजोरियां यीशु के नाम से दूर होने पाए। जितने भी शरीर में हमारे अंग हैं, हम उन सभी के लिए प्रार्थना करते हैं और जो भी अंगों में जिसको भी जो भी तकलीफ है, यीशु के नाम से, उसके पवित्र, अ, लहू के नाम से आप सामर्थ्य से पिता उन्हें चंगाई प्रदान करें। मेरे परमेश्वर, सारे बातों को हम तेरे हाथों में सौंपते हैं। हम जानते हैं कि आपने ये प्रार्थना और विनती को सुना, इसलिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। हम आपका धन्यवाद करते हैं और इस विनती को हमारे प्रिय उस उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के मधुर मीठे नाम से मांगते हैं, सुन और ग्रहण कीजिए, आमीन। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमें प्रार्थना करना चाहिए चंगाई के लिए। और चंगाई हमारे जीवन में सबसे पहले हमारे आत्मा की चंगाई होने पाए। जब हमारा आत्मा चंगा हो जाएगा तो शरीर में कोई बीमारी नहीं होगी। और, अ, जैसे कि एक कहावत है कि अगर मन चंगा तो कटौती में गंगा। तो आप अपने मनों को खुश रखने की कोशिश करिए ताकि आप सारे आने वाले बीमारी से बच सके और सही सलामत आप अपने शरीर का देखभाल कर सकें। इसी प्रकार से हम अगले भाग में मिलेंगे। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। God bless you. प्रभु आपको आशीष दे। नमस्कार।